हेलो एवरीवन, मैं हूं मंजीत राय, आप सभी का स्वागत करता हूं बिहार अड्डा 24/7 पर। और आप सभी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं आज के सेशन में बिहार बीएड एंट्रेंस एग्जाम्स के जीके जीएस के सेशन में। तो चलिए, बहुत बहुत आ, आप लोग इंतजार किए, अब हम लोग बिल्कुल शुरू करने वाले हैं। बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों का डिस्कशन अभी तुरंत शुरू होने जा रहा है, तो आप सभी लोग अपने मित्रों को भी ये लिंक जरूर शेयर कर दीजिए, ताकि बीएड की बहुत कम रिसोर्सेस अवेलेबल है यूट्यूब पर और आप लोग देख पाएंगे। एमसीक्यूज का डिस्कशन होगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। कल हमने कहा था कि करंट के भी क्वेश्चंस आज के सेशन में इंक्लूड रहेगा, तो आज करंट अफेयर्स के भी बहुत सारे बेहतरीन क्वेश्चन जो एक्सपेक्टेड है आपके एग्जाम में, वैसे प्रश्न को इंक्लूड किया गया है। तो इसलिए सेशन को लास्ट तक आज पूरा कंप्लीट देखिए, फिर अपने आप आपको पता चलेगा नहीं हर प्रकार के प्रश्नों का जो आपके लेवल पे आपके एग्जाम्स में आने हैं, क्योंकि हमने पूरा ही प्रीवियस ईयर पेपर को भी पूरे गहनता से उसका डिस्कशन, उसको देखा है, समझा है और फिर उसके मुताबिक आपके सेशन चल रहे हैं। तो I hope मेरी आवाज़ बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे साथ बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हैं, तो लंबी लिस्ट है, तो नाम एक एक करके नाम किसी का लूँ तो दुखी मत होना। आ, संस्कृति राज, तस्लीम अंसारी, राधिका खातून and Shruti, everyone, Priyanshu, Vicky, Vikram, Priyanka Kumari, Nitish Mehta, Anjali, Anisha, Rakhi, good evening, प्रणाम, नमस्कार सभी को, सबका स्वागत है। नीतीश गुप्ता जी नमस्कार। तो चलिए हम लोग प्रश्नों पे डायरेक्ट चलेंगे। सेशन आज का सेशन थर्ड है, ठीक है। और एक बहुत अच्छी जानकारी मैं और भी दूंगा क्लास के लास्ट में, तो आपको क्लास के लास्ट तक बने रहना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ और भी बताऊंगा आपके प्रिपरेशन के लिए, और भी एक बड़ी रणनीति, बहुत आ, अच्छी चीज़ आने वाली है, वो भी मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे जिन्होंने भी एप्लीकेशन अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, अड्डा 24/7 ऐप, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप का बहुत सारा फायदा है। पहली बात तो यह है कि वीडियोस का लिंक आपको मिलेगा, करंट अफेयर्स आप पढ़ पाएंगे, क्विज में क्वेश्चंस हम लोग अपलोड करते हैं, उस क्विज को अटेम्प्ट करके क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कर पाएंगे। हर सब्जेक्ट का क्विज यहाँ पर आता है, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज क्विज जो है अवेलेबल है, जिसका आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल जो भी अड्डा 24/7 की तरफ से प्रोवाइड किया जाता है, वो सारे study material, premium study material में जाके आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, ठीक है। Sheela Tiwari ji good evening, Komal good good evening, ठीक है। तो चलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। जो लोग भी अभी ज्वाइन किए हैं सेशन, आपको पता है कि बिहार से रिलेटेड हर एग्जाम्स की तैयारी हम लोग कराते हैं और इसी कड़ी में बीएड को भी हम लोगों ने बाखूबी पूरे तरीके से हमारी तैयारी है कि बीएड के हमारे जो भी अभ्यर्थी एग्जाम में, टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, वो लोग भी अपनी तैयारी से वंचित ना रहें, इसलिए तैयारी रेगुलरली कराई जाएगी और आगे भी आप लोग हमारे साथ कंटिन्यू रहेंगे। चाहे टीचिंग से रिलेटेड कोई भी एग्जाम्स हो, सबको हम लोग कवर अप करवाएंगे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, लिंक को जरूर शेयर कर दीजिए। आ गया पहला प्रश्न, चलिए। गुड इवनिंग संस्कृति राज जी, गुड इवनिंग। चलिए यहाँ पर आ चुका है पहला प्रश्न और बहुत ज्यादा प्रश्न करना है, इसलिए जल्दी से एक बार थोड़ा वक्त निकाल करके सेशन को शेयर कर दीजिए अपने उन तमाम मित्रों को जो आपके साथ में फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं और बीएड का एंट्रेंस दे रहे हैं, और उनको बताइए कि भैया बीएड करके तैयार रहो, वैकेंसी बहुत है, क्योंकि बिहार में लंबे समय से बहालियां हुई नहीं है, हुई भी है तो इधर उधर फंस के रह गया है, बहुत कम, बहुत सारे सीट रिक्त रह गए हैं। और नई शिक्षा नीति को भी अपनाना है और बहुत जोर शोर से चल रहा है। विधान परिषद में भी हमने देखा था कि बहुत आवाज़ उठाई गई है कि बहुत सारे जो है भर्तियां क्यों नहीं की जा रही है, क्योंकि कई लोग हैं ना टीचर्स के बिना बहुत सारे विद्यालय वंचित है। तो आगे वैकेंसी तो रहेंगे ही रहेंगे टीचिंग में, तो बीएड करके और आप लोग टीचर बन सकते हैं। हर प्रकार की तैयारी के लिए हम लोग तैयार हैं। यहाँ पर देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायती राज स्थापना का प्रावधान है? तो आंसर्स आप लोगों के मैं देख पा रहा हूं, आर्टिकल 40 जो है बिल्कुल सही है। आर्टिकल 40 कहां पर है? Directive principles of state policy के अंदर, जो संविधान के भाग चार में है। कहां पर है? पार्ट फोर में है, आर्टिकल 36 से इक्यावन तक। और इसमें ग्राम पंचायत राज की व्यवस्था जो गांधीयन प्रिंसिपल पर आधारित है, गांधीवादी सिद्धांतों पर बेस्ड है कि आर्टिकल 40 के आधार पर ग्राम पंचायतों का गठन का प्रावधान किया गया, जो बाद में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ बानवे के संशोधन के द्वारा इसे पंचायती राज व्यवस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया। और संविधान के अंदर, संविधान में बारहवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची जोड़ा गया था स्थानीय निकायों से संबंधित। तो ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, ध्यान रखिए ग्यारहवीं अनुसूची कब जोड़ा गया था? आर्टिकल 40 के बाद जो तिहत्तरवें संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ बानवे में, तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ था। ठीक है, अगले प्रश्न पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र आईआरडीए द्वारा विनियमित होता है? आईआरडीए क्या है अगर आप जानते हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। आईआरडीए, आईआरडीए आप लोग आंसर कर सकते हैं। चलिए फटाफट जल्दी से आंसर कर दीजिए, क्या होगा आंसर? कौन सा क्षेत्र आईआरडीए द्वारा विनियमित है? Insurance industry, finance and investment. तो मैं आपको बताना चाहता हूं, ठीक है, आंसर्स नहीं आए, मैं क्या समझूं, आंसर्स नहीं आए। और सेशन को भी शेयर कर दीजिए, ठीक है। और लाइक जितने लोग देख रहे हैं इतने लोगों का लाइक भी नहीं है भैया, लाइक में पैसा वैसा लागत है का हो, पैसा वैसा लागत है का लाइक करे में, तो मास्टर बन जेबे लेकिन तो पहचान में ना कर बोले सर के। यहाँ देखिए, इंश्योरेंस जो है बीमा क्षेत्र को रेगुलेट करता है। किस क्षेत्र को? बीमा क्षेत्र को रेगुलेट करता है। आईआरडीए एक्ट पारित किया गया था, आईआरडीए अधिनियम 1999 में पारित किया गया था। और बीमा नियामक विकास प्राधिकरण, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये जो संस्था है बीमा नियामक बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण, विकास प्राधिकरण नाम की संस्था 2000 में स्थापित हुई थी। कहां पर? हैदराबाद में। अगर आपसे मुख्यालय पूछा जाए हैदराबाद है, ठीक है। सुभाष चंद्र खुंतिया इसके आईआरडीए के चेयरमैन है, आईआरडीए के चेयरमैन है, उनका नाम है एससी खुंतिया, ठीक है। लेटेस्ट अपडेट भी बहुत जानना जरूरी है क्योंकि आजकल करंट के क्वेश्चंस ना बहुत ज्यादा इंक्लूड किए जा रहे हैं, बहुत ज्यादा। तो यहाँ पर insurance regulatory and development authority, English में क्या कहेंगे इसे? Insurance regulatory and development authority. अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पर आंसर तो हो गया, यहाँ पर कौन सा सेक्टर? इंश्योरेंस, बीमा क्षेत्र। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, लोकसभा में विभिन्न राज्यों को सीटों के आवंटन का मुख्य आधार क्या है? जो अलग अलग लोकसभा सीटें आप देखते हो कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लोकसभा की सीटें हैं, ठीक है, 80, बिहार में 40 सीटें हैं। तो लोकसभा सीट को हम क्या कहते हैं? लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं। एमपी, जहां पर भी आपका घर होगा किसी न किसी लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र में आता होगा, वहां से एक एमपी होगा जो चुना गया है, जो हमारे लोकसभा का में हमारे जनता का प्रतिनिधित्व करता है। लोकसभा को आपको पता है, लोकसभा को पॉपुलर हाउस क्यों कहा जाता है? क्योंकि जनता का प्रतिनिधित्व होता है। और जनता का पता कैसे चलता है? आबादी से चलता है। तो आबादी के आधार पर लोकसभा में विभिन्न राज्यों पर जो सीटों का आवंटन का मुख्य आधार क्या है? ये आबादी है। कई बार एक डिस्ट्रिक्ट की आबादी अगर बहुत बड़ी है तो वहां दो लोकसभा क्षेत्र रहता है। जैसे मैं बिहार के पश्चिम चंपारण जिले से आता हूं, आपको पता है पश्चिम चंपारण क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला है। वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट जिसका मुख्यालय बेतिया है, यह सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है बिहार का। तो यहाँ पर दो लोकसभा क्षेत्र है, बेतिया संसदीय क्षेत्र है जिससे जहां से मैं आता हूं, और एक वाल्मीकि नगर लोकसभा क्षेत्र है। तो दो दो लोकसभा क्षेत्र जो है आता है। तो इसलिए कभी ये नहीं समझिए कि एक डिस्ट्रिक्ट में एक ही एमपी होता है, ऐसा कुछ नहीं है। एक डिस्ट्रिक्ट में दो लोकसभा क्षेत्र भी हो सकता है, समझ गए। तो इसका आधार क्या है? पॉपुलेशन है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? दुनिया के जितने भी देश अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सदस्य हैं, किस देश की आर्थिक हालत क्या है, उस देश की आने वाले दिनों में इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी होनी है, वहां का जीडीपी कितना ग्रो कर रहा है, ये तमाम बातों से रिलेटेड एक रिपोर्ट तैयार किया जाता है। उस रिपोर्ट का नाम है विश्व आर्थिक आउटलुक। ये जो रिपोर्ट है साल में दो बार तैयार होता है। ये रिपोर्ट जो है सेमी एनुअल रिपोर्ट हम कहते हैं, मतलब अर्धवार्षिक रिपोर्ट है जो एक बार अप्रैल में और बाद में अक्टूबर में जारी होता है। आपको इतना ज्यादा नहीं जानना है डिटेल में, बट इतना याद रखना है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो प्रकाशित करता है वो कौन करता है। मैं आंसर्स आप लोगों के देख रहा हूं, कुछ लोग वर्ल्ड बैंक कर रहे हैं, कुछ लोग आईएमएफ कर रहे हैं। ध्यान रखिए ये जो प्रकाशित करता है आईएमएफ, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष प्रकाशित करता है। आईएमएफ का स्थापना हुआ था 1945 में। आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहां पर है? Washington DC, Washington DC USA में आईएमएफ का मुख्यालय है। आईएमएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर मतलब प्रबंध निदेशक का नाम, प्रबंध निदेशक का जो नाम है अभी वर्तमान में वो कौन है? क्रिस्टलिना जियोर्जीवा है, क्रिस्टलिना जियोर्जीवा है। ये याद रखेंगे। आईएमएफ के एमडी का नाम क्रिस्टलिना जियोर्जीवा याद रखेंगे। 1945 में स्थापित हुआ, वाशिंगटन में हेडक्वार्टर है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा ये रिपोर्ट विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट जारी किया जाता है। वर्ल्ड बैंक का भी स्थापना और हेडक्वार्टर सेम है, तो याद नहीं करना है, सेम ही है। वर्ल्ड बैंक का भी हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी 1945 में। इनफैक्ट वर्ल्ड बैंक जब स्थापित हुआ था आईबीआरडी के नाम से हुआ था, तो आईबीआरडी एंड आईएमएफ को ट्विंस कहा जाता है, जुड़वा। इसे कहा जाता है ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का जुड़वा, क्योंकि एक सम्मेलन हुआ था ब्रेटन वुड्स होटल के अंदर, उसी सम्मेलन के जुड़वे के रूप में इन दोनों को जाना जाता है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है मनीला में। मनीला जो है कैपिटल है किस कंट्री का? फिलीपींस का, ठीक है, फिलीपींस का कैपिटल है मनीला। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेडक्वार्टर है ये स्विट्जरलैंड में कोलोगनी एक जगह है, कोलोगनी स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, जिसका हर साल एक बहुत बड़ा सम्मेलन होता है, याद रहेगा आपको। अगला, जैसे जेंडर गैप रिपोर्ट का नाम सुना है आपने? जेंडर गैप रिपोर्ट या ग्लोबल रिस्क जोखिम का रिपोर्ट, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट की आने वाले दिनों में रिस्क क्या है, तो ये तमाम चीजें यहां पर रहता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, केंद्रीय सूचना आयोग निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? The Central Information Commission fall under which of the following ministry. मंत्रालयों का ज्ञान भी आपको बहुत जरूरी है जानकारी रखना। क्या मुझे, क्या मेरी बात आप सभी लोग समझ पा रहे हैं? क्या आपको ठीक लग रहा है सारा चीज? लैंग्वेज में कोई दिक्कत जरूर बताइएगा। और एक काम करते रहिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को जानकारी नहीं है कि बीएड की क्लास चल रही है, तो इसको ना जो ग्रुप्स वगैरह है आपके व्हाट्सएप पर फेसबुक पे उसको थोड़ा सा शेयर कर दीजिए ताकि सबको पता चल जाएगा। और आज नहीं तो कम से कम कल से तो ज्वाइन करेंगे। यहाँ देखिए, केंद्रीय सूचना आयोग जो है सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? आंसर क्या होगा? शिव कुमार, बिल्कुल आइए शिव कुमार जी, और सं, संजीव कुमार ऑप्शन ए कर रहे हैं, Vicky Vikram option C, N Kumari भी। यहां देखिए ये आता है किसके अंतर्गत? मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल के अंतर्गत, कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन जो है, केंद्रीय सूचना आयोग जिसे हम कहते हैं, आरटीआई एक्ट का नाम सुना है आपने? आरटीआई कब पारित हुआ था? 2005 में। सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार कानून कब पारित किया गया था? 2005 में। और आरटीआई लगाया जाता है, तो आरटीआई एक्ट के आधार पर ही केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना भी 2005 में की गई थी। कहां पर? न्यू दिल्ली में। हर राज्य में भी स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर भी बनाया गया है, मतलब हर राज्य के अंदर राज्य सूचना आयोग का भी गठन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि राज्य सूचना आयोग का गठन किस अधिनियम के आधार पर हुआ है, तब भी आपका आंसर क्या होगा? आरटीआई एक्ट 2005। और अभी वर्तमान में भारत के चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, मुख्य सूचना आयुक्त, जो सबसे इसके हेड कौन होता है? सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का जो हेड होता है उस पद का नाम है मुख्य सूचना आयुक्त। मुख्य सूचना आयुक्त अभी भारत के कौन है? यशवर्धन, यशवर्धन कुमार सिन्हा। यशवर्धन कुमार सिन्हा है अभी वर्तमान में मुख्य मुख्य सूचना आयुक्त, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर। समझ में आ गया? जब भी हम किसी भी सरकारी विभाग के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं जो वैसे उपलब्ध नहीं है पब्लिकली, तो हम लोग आरटीआई लगाते हैं। तो आरटीआई में आंसर्स हमारे पास आता है। ये सूचना का अधिकार है कि जनता को ये सूचना चाहिए तो रिपोर्ट में वो सारी सूचनाएं आती हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या है? फटाफट बहुत सारा सवाल करना है, आप याद रखिएगा। क्योंकि मेरा जो है ना आ, मैं एक्सप्लेन करता हूं, मैं चाहता हूं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल पाए, इसलिए मैं एक्सप्लेन करने लगता हूं थोड़ा डिटेल में, नहीं तो सवाल तो बहुत सारा कराना ही है और पूरा कंप्लीट करा के ही जाऊंगा। यहाँ ध्यान रखिए, निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद वित्तीय आपातकाल से संबंधित है? फाइनेंशियल इमरजेंसी वैसे तो हमारे देश में अभी तक नहीं लगा है, एक बार भी वित्तीय आपातकाल भारत में नहीं घोषित हुआ, क्योंकि ऐसी कोई स्थिति बनी नहीं। अगर 1990 से पहले जो स्थितियां बनी थी, हमारे देश में विदेशी मुद्रा का अभाव हो गया था, विदेशी मुद्रा का अभाव हो गया था, विदेशी मुद्रा का अभाव ये कब हुआ था? ये हुआ था 1990 के दौर में। और उस समय भारत के पास इतना भी फंड नहीं था विदेशी मुद्रा की दुनिया के दूसरे देशों से इंपोर्ट हो सके, तब भी वो फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगा। फाइनेंशियल स्लो डाउन जरूर था, इकोनॉमिक स्लो डाउन जरूर आ गया था भारत के अंदर, लेकिन उसे तुरंत उभरने के लिए हमारे देश में एलपीजी मॉडल ऑफ डेवलपमेंट आया था उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में अगर आपसे पूछा जाए लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, ठीक है, ये है जो है आर्टिकल 360 में। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में संयुक्त राष्ट्र अस्तित्व में आया? ये आई थिंक कल हुआ था 1945 में यूनाइटेड नेशंस जो है जो है स्टैब्लिश किया गया। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। नगर पालिकाओं के चुनाव से संचालन के लिए कौन सी संस्था जिम्मेदार है? नगर पालिका, नगर पालिका से जुड़ा हुआ प्रावधान संविधान के किस अनुसूची में है? अगर आपसे पूछा जाए नगर पालिका संविधान के म्यूनिसिपैलिटीज, म्यूनिसिपैलिटीज किसमें है, तो ये बारहवीं अनुसूची में है, ट्वेल्व शेड्यूल के अंतर्गत है, जो चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। उसमें नगर पालिकाओं से संबंधित अठारह विषय शामिल हैं। कितने विषय? अठारह विषय शामिल हैं। और ये चुनाव कौन कराता है? स्टेट इलेक्शन कमीशन, राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा इसका चुनाव कराया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? प्रथम वित्त आयोग की सिफारिशों में निम्नलिखित में से किस अवधि को शामिल किया गया था? देखिए प्रथम वित्त आयोग, वित्त आयोग का गठन, वित्त आयोग का क्वेश्चन जो है आपसे, वित्त आयोग का गठन, वित्त आयोग का गठन आर्टिकल 280 में होता है। 280 में पांच वर्ष के लिए होता है। राष्ट्रपति करते हैं वित्त आयोग का गठन, ठीक है। और ये उन्नीस सौ बावन से सत्तावन था कार्यकाल पहले वित्त आयोग का। केसी नियोगी इसके अध्यक्ष थे। कौन थे? केसी नियोगी। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपका आ गया करंट का, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया क्या? करंट का। मैंने कल कहा था कि करंट का भी प्रश्न इंपॉर्टेंट होगा, वो भी मैं कराऊंगा आपके बीएड एग्जाम के लिए। जो करंट का क्वेश्चन होगा बीएड के लिए, एक दो क्वेश्चन जो है ना कल का रिपीट हो गया था, तो चिंता नहीं करना, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे और भी हैं, तो वो मैंने जल्दी जल्दी मिसले करा दिया। आप करंट के सवाल पर ध्यान दीजिए। What is the theme of national science day 2023? National science day 2023, ठीक है, नेशनल साइंस डे, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या है? संगीता जी बिल्कुल समझ गया, वो हो गया था। मैं आगे बहुत सारा प्रश्न है, ठीक है, जो अलग है, फाइल में कुछ आ गया था कॉपी वगैरह करते टाइम, आ, मतलब तैयार करते टाइम। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या है, ये आपसे करंट का क्वेश्चन पूछा गया है। नीतू गुप्ता कह रही है कितना फास्ट। नीतू मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कर पाए। जिस क्वेश्चन में आपको ज्यादा समय की नीड होगी मैं जरूर दूंगा, जहां पर ज्यादा समय की नीड नहीं है। जैसे ये क्वेश्चन हमें केवल सीखना है। देखिए global science for global wellbeing, वैश्विक भलाई के लिए वैश्विक विज्ञान, ये नेशनल साइंस डे 2023 का थीम है। और आपको मैं बता दूं कि नेशनल साइंस डे जो होता है ये किस दिन होता है? 28 फरवरी को होता है। क्यों 28 फरवरी को होता है? क्योंकि 28 फरवरी दो उन्नीस सौ अट्ठाईस फरवरी 1930 को Raman effect doctor CV Raman, वैज्ञानिक डॉक्टर सीवी रमन के द्वारा नॉट 1930 में तो इनको नोबेल प्राइज मिला था। यहां पर ध्यान दीजिए 1927 में इन्होंने रमन इफेक्ट दिया था, 1927 में। 1930 में इनको फिजिक्स के फील्ड में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था, ठीक है। रमन इफेक्ट 28 फरवरी 1927, 1930 को इनको नोबेल पुरस्कार जो मिला था और इसीलिए 28 फरवरी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस होता है। इतनी बात आप समझ गए। और इस 2023 का थीम क्या है? Global science for global wellbeing. याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आपको नोट्स जो मिलेगा टेलीग्राम पर, इसलिए मैंने इसे इसी पॉइंट को जो मैंने डिक्टेट किया यहाँ इंक्लूड किया गया है, तो इसलिए आप एक बार जाकर के इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित, भारत रत्न पुरस्कार भी दिया गया था महान वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर सीवी रमन, चंद्रशेखर रमन भौतिकी के क्षेत्र में 28 फरवरी 1928, देखिए यहाँ पर ईयर एक साल का इधर उधर हो गया था, 28, ठीक है, 1928, सॉरी फॉर दैट, 1928 को रमन प्रभाव की एक महत्वपूर्ण खोज की, ठीक है। लगभग ये 100 वर्ष होने को जा रहा है, इतना मतलब दिन हो चुका है, ठीक है। इस दिन को महत्व और सम्मान देने के लिए हर साल पूरे देश में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और देखिए 1930 में इस खोज के लिए सीवी रमन को साल 1930 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं यहां पर इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन यहां पर देखिए, अगला क्वेश्चन है बहुपक्षीय कोबरा, कोबरा वॉरियर नाम से एक एक्सरसाइज हुआ है, multilateral exercise will be organised in which country? बहुपक्षीय कोबरा अभ्यास किस देश में आयोजित किया जाएगा? United Kingdom, India, Japan, Australia. आपको मैं बता दूं कि करंट में जब दो देशों के बीच में जो एक्सरसाइजेज होते हैं, मिलिट्री एक्सरसाइजेज जिसे होता है युद्ध, युद्ध अभ्यास, तो वो प्रश्न भी आता है। तो ये कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज जो है ये मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, मतलब कई देशों के यहां पर सेना इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। ये आयोजित होगा कहां पर? यूनाइटेड किंगडम में। यूनाइटेड किंगडम में आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए सही जवाब। अगला इससे जुड़ा हुआ पॉइंट थोड़ा सा देख लेते हैं। India recently launched Cobra Warrior in United Kingdom. Mirage 2000 fighter jet जो है, मिरेज 2000 फाइटर जेट यहां पार्टिसिपेट करेगा कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज में। और इस देश में ध्यान दीजिएगा, इस देश में एयर फोर्सेस मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है कि कई कंट्री के एयर फोर्सेस में पार्टिसिपेट करेंगे, जैसे फिनलैंड के वायुसेना, स्वीडन के, साउथ अफ्रीका के, यूनाइटेड स्टेट्स के, सिंगापुर के will participate along with the Royal Air Force of Britain and Indian Air Force. तो भारतीय वायुसेना, रॉयल एयरफोर्स, यूएस के air force, Finland, Sweden, South Africa, ये तमाम एयरफोर्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे जो यूके में ऑर्गेनाइज होगा। अगला सवाल क्या है, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है? ये जो रैंकिंग होता है ये इतना महत्वपूर्ण होता है। आईपी का मतलब होता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। आईपी का मतलब क्या है? Intellectual property. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब होता है बौद्धिक संपदा। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब बौद्धिक संपदा होता है। तो बौद्धिक संपदा क्या होता है? जैसे आपने कोई आविष्कार किया तो उस आविष्कार पर आपका राइट है ना, पेटेंट आपका है, कॉपीराइट आपका है, तो इसलिए ये बौद्धिक संपदा के अंतर्गत आता है। तो बौद्धिक संपदा का संरक्षण करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की एक संस्था है WIPO। WIPO काम करता है, लेकिन यहां पर एक अमेरिका का यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी आईपी इंडेक्स जारी करता है, बौद्धिक संपदा जो सूची जारी करता है। ये सूची में भारत का स्थान है बयालीस। पचपन देशों का इसमें 55 कंट्री जो है उसकी रैंकिंग तय की जाती है। पचपन में भारत का स्थान कितना है? बयालीस है। इसमें एक नंबर पर है अमेरिका, याद रखेंगे एक नंबर पर अमेरिका, दो नंबर पर है ब्रिटेन, तीन नंबर पर है फ्रांस, और भारत का स्थान कितना है? बयालीसवें रैंकिंग पे है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मतलब क्या, भारत में कॉपीराइट का उल्लंघन ज्यादा होता है इसलिए तो नीचे है, लेकिन इसमें एक पॉजिटिव रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट को अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या है, इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स में यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स ही जारी करता है, और इस प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार भारत पचपन प्रमुख औद्योगिक वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में बयालीसवें रैंक पे है। समझ गए? यहां ध्यान दीजिए, इस यह इस रिपोर्ट में आगे यह भी बताया गया है कि भारत आईपी संचालित नवाचार के माध्यम से अपनी अर्थव्यवस्था को महत्वपूर्ण रूप में बदलने की राह पर है। इस रिपोर्ट में संयुक्त राज्य अमेरिका पहले रैंक पे, ये पहले मैं बता दिया ऑलरेडी। अगला क्वेश्चन क्या है, वियतनाम के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? बताइए, आपका आपको पता है कि नहीं है? वियतनाम के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुने गया चुना गया है, यह आपसे पूछा गया है। वियतनाम वियतनाम का जो कैपिटल है, राजधानी है कहां पर है? हैनोई है, ठीक है। और डोंग यहाँ की करेंसी है। क्या करेंसी है वियतनाम की? डोंग करेंसी है। आप ध्यान दिए हैं बीएड एंट्रेंस में जनरल अवेयरनेस आता है। जनरल अवेयरनेस कहने का मतलब कि आपको अवेयर रहना है देश विदेश तमाम चीजों के बारे में, संस्थाओं के बारे में, मंत्रालयों के बारे में। You have to aware about the Indian polity, Indian economy, ऐसे तमाम लेटेस्ट करंट चीजों पे आपको अवेयर होना है तो आपका एग्जाम में अच्छा स्कोर आ जाएगा। वो वैन थुंग, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, वियतनाम के नए राष्ट्रपति के रूप में इन्हें चुना गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? शिवमोगा हवाई अड्डा अगर आपको ये पता होगा शिवमोगा कहाँ पे है तो आंसर कर दीजिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? देखिए शिवमोगा जो है ये बेंगलोर से करीब करीब ढाई तीन सौ किलोमीटर की दूरी पे है और ये कहां पर है? कर्नाटक में है। तो शिवमोगा एयरपोर्ट कहां पर उद्घाटन हुआ है? कर्नाटक। कर्नाटक में जो बेंगलुरु में जो एयरपोर्ट है, बेंगलुरु में, इससे करीब करीब 300 किलोमीटर के डिस्टेंस पे होगा। और बेंगलुरु के एयरपोर्ट का नाम है केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट। केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट जो है ये बेंगलुरु में है। अगला सवाल क्या आपसे पूछा गया है, जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक किस शहर में हो रही है? जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक यहाँ पूछा गया है, ठीक है। आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है कि देखिए जी ट्वेंटी के बारे में आपसे प्रश्न बार बार पूछा जाता है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, मैं इसको क्लियर करूंगा, इसको थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा, इसलिए आप लोग दो चार मिनट ना बिल्कुल पेशेंस के साथ रहिएगा। न्यू दिल्ली, ये नई दिल्ली में आयोजित हुई है। अब यहां देखिए जी ट्वेंटी जो ग्रुप है, ये जी का मतलब क्या होता है? ग्रुप, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। तो यहां पर ट्वेंटी में क्या है? उन्नीस देश है और प्लस एक जो है यहां पर यूरोपियन यूनियन को माना जाता है। यूरोपियन यूनियन जो अगेन अट्ठाईस देशों का समूह है, यूरोपियन संघ जिसे कहा जाता है। तो यूरोपियन संघ और उन्नीस देश दोनों मिलाकर के ग्रुप ऑफ ट्वेंटी बोला जाता है, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। अब आप कहिएगा सर याद कैसे होगा ये ट्वेंटी? बहुत आसान है याद रखना, मैं आपको बताता हूं। आपने सुना है जी सेवन के बारे में? दुनिया के सबसे ज्यादा उद्योग धंधे, सबसे ज्यादा इंडस्ट्री जिस कंट्री में है उसे जी सेवन कहा जाता है। जी सेवन मतलब ये दुनिया के डेवलप्ड कंट्रीज हैं, सबसे ज्यादा उद्योग जिन देशों में है वो जी सेवन है। जी सेवन में कौन कौन सा कंट्री आता है? कनाडा, मैं बहुत आसान कर दूंगा आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। Canada, France, Germany, जापान, इटली, यूएसए और यूके। ये पहले जी एट था, पहले जी एट था जिसमें रूस भी था, ठीक है, जी एट था जिसमें रूस भी था। यहां देखिए जी सेवन क्या हो गया, group of seven. Group of seven मतलब सबसे बड़े, सबसे बड़े औद्योगिक देश हैं, सबसे बड़े औद्योगिक देश। अगर आपसे कहीं आता है प्रश्न, कोई क्वेश्चन आ जाए कि जी सेवन क्या है, तो जी सेवन सबसे बड़े औद्योगिक देशों का समूह है और दुनिया के ये देश जो है जीडीपी में दुनिया में सबसे बड़ी हिस्सेदारी इनकी है, आबादी के दृष्टि से बहुत कम है और इसलिए प्रति व्यक्ति आय इन कंट्री की ज्यादा है और इसलिए डेवलप है। प्रति व्यक्ति आय ज्यादा है तो ये डेवलप कंट्री है, यहाँ की जीवन स्तर बहुत बढ़िया है। तो यहाँ देखिए Canada, France, Germany, Japan, Italy, USA, UK, ठीक है। तो यहाँ पर चार और तीन सात कंट्री जी सेवन हो गया। अब देखिए दुनिया के वैसे देश जो बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, मतलब तेजी से तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था, उभरती हुई अर्थव्यवस्था कौन कौन सी है दुनिया में, उसी को तो ब्रिक्स के नाम से हम जानते हैं, बी आर आई सी एस। तो ये तो नाम ही लिखा हुआ है, बी फॉर ब्राजील याद हो जाएगा आपको, R for Russia, R for Russia, I for India, C for China और एस फॉर साउथ अफ्रीका। तो ये पांच कंट्री हुआ, तो पांच ये हुआ, तो सात और पांच, सात प्लस पांच बारह, एक हो गया यूरोपियन यूनियन तेरह, बचे हुए कितने, सात और कंट्री है, अन्य जो बड़े बड़े कंट्री जो है वो यहां पर है। इस तरीके से जी ट्वेंटी समूह का 2022 का जो सम्मेलन हुआ था ये हुआ था बाली में, ठीक है। बाली कहां पर है, इंडोनेशिया में। और उसी के साथ अब जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास है, जहां पर दुनिया के सबसे बड़े बड़े मुद्दों को डिस्कस किया जाता है, चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो टेररिज्म, आतंकवाद के मुद्दे हो, या आजकल क्लाइमेट चेंज, जो पॉल्यूशन या क्लाइमेट चेंज से जुड़े हुए मुद्दा हो, मौसम से संबंधित, या ग्लोबल वार्मिंग जैसे इशूज हो, ऐसे तमाम वैश्विक बड़े बड़े ग्लोबल इशूज को यहां पर डिस्कस किया जाता है और उसके निदान करने के लिए रास्ते निकाले जाते हैं। और इसीलिए जी ट्वेंटी समूह जो है दुनिया के नब्बे प्रतिशत जीडीपी को रिप्रेजेंट करता है, दुनिया के टोटल उत्पादन का नब्बे प्रतिशत ये रिप्रेजेंट करता है। और जी ट्वेंटी का बाली में सम्मेलन हुआ था और 2023 का सम्मेलन होगा, ये इंडिया में होगा और न्यू दिल्ली में होगा। कहां पर होगा? न्यू दिल्ली में होगा। और इसका थीम जो है वसु धैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम इसका थीम है। One earth one family one future, ये थीम क्या है जी ट्वेंटी का? वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family और वन फ्यूचर, ये थीम रखा गया है और ये न्यू दिल्ली में आयोजित हुआ। अब मुझे बताइए कि क्या जी ट्वेंटी क्लियर हो गया? जी ट्वेंटी के बारे में आपसे कोई प्रश्न आए तो आप बता दोगे। अगला प्रश्न क्या है, आपसे पूछा गया कि किस भारतीय अमेरिकी को, इंडो अमेरिकन को यूट्यूब के नए सीईओ के रूप में चुना गया है। यूट्यूब आपको पता ही है कि बहुत बड़ा ये जो है प्लेटफॉर्म दुनिया का बन चुका है, हर तरीके से लोगों को लाभ इसका मिल रहा है। तो इसमें आप देखेंगे यूट्यूब ही है जो हम लोग यहाँ पर आ, इतने चीजें जो आपको हम प्रोवाइड कर पा रहे हैं। तो यूट्यूब के एक भारतीय अमेरिकी यूट्यूब के नए सीईओ के रूप में चुने गए हैं, उनका क्या नाम है बताइए, जल्दी से आंसर कर दीजिए। हाँ, ऑप्शंस आ रहे हैं, बी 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 आ रहे हैं। यूट्यूब के नए सीईओ के रूप में नील मोहन को चुना गया है। संतनी नारायण, शांतनु नारायण जो है ना, ये एडोब के सीईओ है। एडोब जो है ना, एडोब जो एडोब रीडर पीडीएफ फाइल जो है ना, पीडीएफ, पीडीएफ का मतलब क्या होता है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, पीडीएफ, जिसे आप कहीं ओपन करके पढ़ सकते हैं। तो पीडीएफ का मतलब होता है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, जो एडोब का ही प्रोडक्ट है, एडोब रीडर। तो शांतनु नारायण जो है एडोब के सीईओ हैं। नील मोहन यूट्यूब के जो है इंडो अमेरिकन है, जो सीईओ बने हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन क्या है, बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? बताइए क्या होगा आंसर। बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? अभी से भी एक बार शेयर कर दीजिए, अभी टाइम है हमारे पास, थोड़ा सा इसको पहुंचाइए और भी लोगों को जोड़िए। कितना अच्छा लग रहा है, इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, प्रैक्टिस करेंगे। तो डेली हम लोग क्या है ना कि चार पांच क्वेश्चन करंट का भी इंक्लूड करेंगे, करंट से क्वेश्चन तो आएगा ज्यादा, तो हर तरीके के प्रश्न इंक्लूड करना जरूरी है और उसके माध्यम से एक्सप्लेनेशन होगा तो जनरल अवेयरनेस अपने आप मजबूत हो जाएगी आपकी। ठीक है, यहां देखिए बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति बने हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू, ऑप्शन सी आपका सही जवाब है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू जो है ये बाईसवें बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति चुने गए हैं। ठीक है, और इससे पहले जो राष्ट्रपति थे मोहम्मद अब्दुल हमीद। मोहम्मद अब्दुल हमीद सबसे लंबे समय तक बांग्लादेश के राष्ट्रपति के पद पर रहे हैं, लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट है।
यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, नीति आयोग से संबंधित है, और मैं इसलिए यहां पर करंट का ये भी बता दूंगा, नीति आयोग के बारे में भी बता दूंगा, आपका एक टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा। यहां देखिए, किस फॉर्मर आईएएस ऑफिसर को नीति आयोग के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर्स आप लोग दे दीजिए फटाफट, उसके बाद हम आगे चलते हैं। नीति आयोग जो है, आपको मैं बता दूं, सबसे पहले हमारे देश में योजना बनाने के लिए, स्कीम बनाने के लिए, पंचवर्षीय योजना जो आप जानते हैं 5 ईयर प्लान के लिए प्लानिंग कमीशन का गठन किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। प्लानिंग कमीशन जिसे हम क्या कहते हैं, योजना आयोग। तो योजना आयोग का गठन अगर आपसे कभी प्रश्न आता है तो योजना आयोग का गठन हुआ था 1950 में और प्रथम पंचवर्षीय योजना 1951 में बना। एक जनवरी, एक जनवरी 2015 को बीएड क्लास की लाइफ टाइम, भैया बीएड यही 9 से 10 बजे की क्लास चलती है डेली, ध्यान रखिए। डेली जो हमारी क्लास होगी 9 पीएम टू 10 पीएम, 9 से 10 जो अभी आप देख रहे हो ये डेली सेशन है और ये डेली सेशन आपको चलेगा मंडे टू फ्राइडे, और आपको रविवार के दिन मैराथन सेशन है। रविवार के दिन भी 9 बजे से 11 बजे तक मैराथन 2 घंटे की क्लास होगी, ठीक है, मैराथन 2 घंटे की क्लास होगी। इसलिए कल आप लोग इंतजार मत करिएगा, मैं बता दूं, क्योंकि 2 घंटे की जो कल पूरा मटेरियल आप लोगों के लिए बेहतरीन प्रश्नों का संग्रह बनाऊंगा और संडे के दिन मैं मिलूंगा, ठीक है। संडे के दिन 9 से 11 2 घंटे लिख के रख लीजिए, याद कर लीजिए कि आना है या नहीं आना है। 9 से 11 यहाँ आकर के 2 घंटे पूरा ही बेहतरीन क्वेश्चन मैं कल पूरा कंपाइल कर दूंगा, प्रीवियस ईयर को भी देख करके कि क्या क्या क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, ठीक है। और 2 घंटे जो क्लास होंगी ये संडे के दिन होगी, मैराथन क्लास जो है संडे के दिन आपको बिहार अड्डा 24/7 पर 9 बजे शाम को हम मिलेंगे, 9 पीएम टू 11 पीएम, ठीक है। तो दोबारा तो ना बताना पड़ेगा, और कल ये नहीं रहेगा, परसों रहेगा। कल पूरा दिन मैं इसके लिए आपके लिए डेटा तैयार करूंगा, पूरा पीपीटीज आपके लिए बनाऊंगा, क्वेश्चन का कलेक्शन करूंगा। समझ गए ना सभी लोग? एक बार बता दीजिए। और लाइक का है कम है हो, अरे लाइकवा का है कम है, लाइक में पैसा लागत है का? लाइक कर दो लोग सब लोग। अच्छा शिव कुमार, कोनो बात ना, ना बाबू मत आइए तू। शीला 11 रुपये बिल्कुल देंगे, शीला 11 रुपये आपका जरूर देंगे, आपका ऋण वापस करेंगे। समझ गए यहाँ पे? तो यहाँ पर जो है वीवीआर सुब्रमण्यम नीति आयोग के न्यू सीईओ कौन बने? वीवीआर सुब्रमण्यम, फॉर्मर आईएएस अधिकारी। अब यहां ध्यान दीजिए, नीति आयोग जो है national institution for transforming India 1 जनवरी 2015 को स्थापित हुआ। इसका चेयरमैन कौन होता है? नीति आयोग के चेयरमैन होते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। और सीईओ अभी कौन बने हैं? सीईओ बने वीवीआर सुब्रमण्यम। एक और पद होता है वाइस चेयरमैन, ठीक है, वाइस चेयरमैन। ये कल मैराथन नहीं होगा, संडे को होगा भैया, दोबारा बता देता हूं, संडे के दिन 9 से 11। यहां देखिए वाइस चेयरमैन नीति आयोग की कौन है? सुमन बेरी। और अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए, सुमन बेरी, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि नीति आयोग किस प्रकार की संस्था है, तो ये ना तो संवैधानिक है ना सांविधिक है, एक सलाहकारी संस्था है, एडवाइजरी, एडवाइजरी जो है ये इंस्टीट्यूशन है जो हमारे एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बोल सकते हैं, जो सरकार को मदद पहुंचाती है, जो थिंक टैंक के रूप में काम करती है। नीति आयोग थिंक टैंक के रूप में काम करने वाली संस्था है। ओपेक का मुख्यालय कहाँ है? ओपेक का मुख्यालय कहाँ है बताइए? एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, बहुत इंपॉर्टेंट, खासकर भारत से इसका बहुत ज्यादा ज्यादा ताल्लुक है, ठीक है। तो आप मुझे बताइए कि ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? याद रखिए बिहार बीएड के एंट्रेंस में, बीएड के एंट्रेंस में आप 40 मार्क्स का जीके जीएस के प्रश्न, मतलब जनरल अवेयरनेस आपके करके सिलेबस में दिखा दिखा होगा आपको। जनरल अवेयरनेस है, ये कितने नंबर का है? 40 मार्क्स का है। 40 मार्क्स से ही आपके अच्छे स्कोर तय होंगे, क्योंकि बाकी चीज जो है ना, न्यूमेरिकल एबिलिटी हो, रीजनिंग हो, ये सब ना मॉडरेट बेसिक लेवल का होता है। और ये प्रश्न जिसको आएगा वो करेगा, नहीं आएगा वो आसान रहते हुए भी नहीं करेगा। हालांकि लेवल जीके का भी बहुत ज्यादा नहीं रहेगा, लेकिन क्वेश्चंस का आपने अगर प्रैक्टिस किया है तो आप जरूर कर पाएंगे, ठीक है। तो 40 मार्क्स का जीके जीएस रहेगा, जो पढ़ना बहुत जरूरी है आपके लिए, ठीक है। यहाँ देखिए ओपेक का मुख्यालय है वियना में। वियना कहाँ पर है? ऑस्ट्रिया का कैपिटल है, ऑस्ट्रिया का कैपिटल है वियना। ओपेक है क्या? Organisation, organisation of petroleum exporting, exporting countries. आपको पता है कि भारत जो है, भारत सबसे अधिक तेल का आयात करता है, और जब सबसे अधिक तेल का आयात करता है तो ओपेक कंट्री जो है तेल एक्सपोर्ट करने वाली संस्थाओं के समूह है। ओपेक जो है ये ऑर्गेनाइजेशन किसका है? जिन कंट्री में ऑयल का रिजर्व है। अब आपको चूंकि इतना ज्यादा आपके प्रश्न में आएगा नहीं, एक बार आपकी जानकारी लेकर मैं बता दूं कि Algeria, Angola, Nigeria, Kuwait, Venezuela, Saudi Arabia, यूनाइटेड अरब ऑफ एमिरेट्स, ठीक है, ये वेनेजुएला, ईरान, इराक, ये ऐसे देश हैं जो ओपेक के सदस्य हैं, ठीक है, ये ओपेक के सदस्य हैं। नाम मैं दोबारा रखता हूं, सऊदी अरब का नाम आप जानते ही हैं, वेनेजुएला, संयुक्त राज्य अमीरात और Iran, Iraq, Algeria, Angola, Nigeria, Kuwait, ये सारे कंट्री जो हैं, ये सारे कंट्री जो है ये ओपेक के सदस्य हैं। ओपेक के द्वारा ही दुनिया, इन्हीं कंट्रीज के द्वारा दुनिया को ऑयल जो है, क्रूड ऑयल, कच्चे तेल, डीजल, पेट्रोलियम, पेट्रोलियम का एक्सपोर्ट किया जाता है। यहां पर देखिए ओपेक के सदस्य कंट्री कौन कौन से हैं? अल्जीरिया, एंगोला, यूएई, वेनेजुएला, आपको नोट्स में दे दूंगा, Saudi Arab, Republic of Congo, Libya, Iraq, Gabon, Nigeria, Kuwait, Equatorial Guinea, एक ही कंट्री है ईरान। ये तेरह सदस्य हैं। तो आपको नोट्स में ये मिल जाएगा। टेलीग्राम बिहार अड्डा 24/7 टेलीग्राम चैनल जरूर आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। कौन सा टेलीग्राम चैनल? बिहार अड्डा 24/7। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको पीडीएफ जो है 10 से 15 मिनट क्लास के बाद जो है आपको अपलोड कर दिया जाएगा, 10 टू 15 मिनट के बाद। अगला क्वेश्चन आपसे क्या है कि किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य में एक महाधिवक्ता होगा? महाधिवक्ता जानते हैं क्या होता है? महाधिवक्ता क्या होता है बताइए? एडवोकेट जनरल होता है, एडवोकेट जनरल होता है जिसे हम कहते हैं महाधिवक्ता। महाधिवक्ता जो सरकार का वकील होता है, एक राज्य का सरकार का सबसे बड़ा एडवोकेट होता है महाधिवक्ता। महाधिवक्ता का प्रावधान संविधान में कहाँ है? महाधिवक्ता का प्रावधान कहाँ है? शिबू सिंह जी बिल्कुल समझ गए, आप हमारे बेतियावासी हैं, बिल्कुल समझ गए। बेतियावासियों को और को बताइए कि वो लोग भी तैयारी कर ले, बीएड के एग्जाम्स में अच्छा स्कोर लाए, अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। आर्टिकल 165 है, आर्टिकल 165 है, ऑप्शन डी, ठीक है। पीके शाही जो है बिहार के महाधिवक्ता अभी वर्तमान में। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल का गठन नहीं करता है? भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल का गठन नहीं करता है, ये आपसे पूछा गया है। इनमें से कौन जो है जो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते, वोट नहीं करते हैं? क्या होगा आंसर? क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर।
देखिए यहाँ पर इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ राज्यसभा, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य जो है भाग लेते हैं। इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ लोकसभा ये भी भाग लेते हैं। Elected members of legislative assembly of each state, हर राज्य के निर्वाचित विधानसभा के सदस्य भी भाग लेते हैं। Elected members of legislative council ये भाग नहीं लेते हैं। इसलिए यही क्वेश्चन पूछा गया है कि विधान परिषद के सदस्य, भारत के छह राज्यों में विधान परिषद है। कौन कौन सा राज्य है? कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, यूपी एंड बिहार है। तो छह राज्यों में विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद का भी चुनाव होता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल का। वो लोग राष्ट्रपति को वोट नहीं करते हैं। राष्ट्रपति को कौन वोट करता है? राष्ट्रपति को एमपी लोकसभा के और राज्यसभा के जो इलेक्टेड एमपी है, निर्वाचित लोकसभा और राज्यसभा के सांसद और विधानसभा मतलब विधायक वोट करते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? भारत की पंचवर्षीय योजना जो प्रथम पंचवर्षीय योजना बनाई गई थी उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक का ये ड्यूरेशन था, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन में। और उसका मॉडल किसने दिया था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताइए, इस प्रश्न का जवाब दीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है किस मॉडल पे आधारित थी, आपसे पूछा गया है। महालनोबिस मॉडल, ये नहीं नहीं महालनोबिस मॉडल <laughs> गलत है, महालनोबिस मॉडल नहीं होगा। इनका नाम याद इसलिए आता है कि ये प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस से दूसरा मॉडल दिया था। इन्होंने कौन सा मॉडल दिया था? दूसरा मॉडल जो उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक चला था, ठीक है। और प्रथम पंचवर्षीय योजना का मॉडल हैरोड डोमर ने दिया था। ऑप्शन बी हैरोड डोमर ने प्रथम पंचवर्षीय योजना और द्वितीय महालनोबिस प्रशांत चंद्र महालनोबिस ने दिया था। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि कौन सा संगठन भारत में बफर स्टॉक रखता है? बफर स्टॉक का मतलब अनाज का, अनाज का स्टॉक कौन मेंटेन करता है, इसलिए बफर स्टॉक कहा जाता है। एफसीआई, आईएफएफसी, एफआईसीसीआई, आईबीसी, कौन सी संस्था है जो अनाजों का भंडार रखता है ताकि हमारे देश में अनइंटरप्टेड, बिना अवरोध के लोगों को खाद्यान्न मिलते रहे? तो खाद्यान्नों का स्टॉक किसके पास रहता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है।
आपको पता है कि भारत में राशन जो दिया जाता है वो पीडीएस के माध्यम से दिया जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? जन वितरण प्रणाली। क्या बोलते हैं? जन वितरण प्रणाली। तो जन वितरण प्रणाली के माध्यम से आज जो फेयर प्राइस शॉप्स होते हैं, जहां पर किसान लोगों को, जो लोग भी फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत आते हैं, एफसीआई के माध्यम से राशन की दुकान में राशन जाता है। एफसीआई जो है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है, food corporation of India. Food हमारे देश में आपको पता है कि लाल बहादुर शास्त्री के दौर में ना भुखमरी आई थी 1965 के दौर में। 1965 में एफसीआई को स्थापित किया गया था, ठीक है। और उसके ठीक एक साल के बाद हरित क्रांति की शुरुआत 1966 में होती है। तो 1965 में फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय खाद्य निगम स्थापित हुआ। इसका हेडक्वार्टर अगर सवाल में पूछा जाए तो न्यू दिल्ली में एफसीआई का हेडक्वार्टर है। एफसीआई के लिए अधिनियम पारित किया गया था 1964 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। सारा पीडीएफ में मिल जाएगा, आप लोग रिवीजन भी कर लीजिएगा, जिनका थोड़ा सा वीक है आप लोग रिवीजन करते जाइएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति है? राष्ट्रपति को शक्ति है कि अगर कोई व्यक्ति कोई अपराध किया है जिसमें उसे आजीवन कारावास या मृत्युदंड की सजा है, तो दया याचिका भी आ, उनके पास जाता है जिसमें वो उस सजा को कम कर सकते हैं, ठीक है, जिसे क्षमादान की शक्ति कहा जाता है, पार्डनिंग पावर कहा जाता है, जो किस आर्टिकल के अंतर्गत दिया गया राष्ट्रपति को, बताइए जल्दी से। जो लोग भी सेशन देख रहे हैं भैया सब लोग आंसर करिए फटाफट। और मैं एक बार दोबारा बता दूं कि daily session 9 PM to 10 PM होता है, 9 PM to 10 PM Monday to Friday, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे। और संडे के दिन जो है ये मैराथन होगा 9 बजे से 11 बजे तक, दो घंटा। मतलब बात बराबर है, आपका पूरा कवर अप हो जाएगा। दो घंटा हमने इसलिए लिया कि कुछ ऐसे छोटे मोटे इंपॉर्टेंट चीज और भी है जो हर तरीके से आपको तैयार करा दें, ठीक है। आर्टिकल बहत्तर में क्षमादान की शक्ति है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? स्थानीय स्वशासन का जनक, जल्दी से आंसर करिए। स्थानीय शासन का जनक जो होता है ना, पंचायती राज व्यवस्था, नगर निकाय, शहरी निकायों को स्थानीय शासन कहा जाता है। तो स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि स्थानीय स्वशासन से संबंधित प्रस्ताव जो था लॉर्ड रिपन ने दिया था। किसने दिया था? लॉर्ड रिपन ने दिया था। तो स्थानीय स्वशासन का जनक है लॉर्ड रिपन। भारत में पंचायती राज व्यवस्था को, भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत, व्यवस्था की शुरुआत जो हुई थी 2 अक्टूबर उन्नीस को राजस्थान से, राजस्थान के नागौर जिला से हुआ था। कहां से हुआ था? याद रखेंगे आप लोग, राजस्थान के नागौर जिला से पंचायती राज व्यवस्था को 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को शुरू किया गया था। जिस कमेटी के सिफारिश पर, वो कमेटी है बलवंत राय मेहता कमेटी। बलवंत राय मेहता कमेटी के सिफारिश पर पंचायती राज व्यवस्था को भारत में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा शुरू किया गया था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। ठीक है, और लॉर्ड रिपन ने पहली बार स्थानीय स्वशासन का प्रस्ताव दिया, इसीलिए लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन क्या है, टिस्को नाम की कंपनी जो है, ये उस समय की बात है जब भारत में इंडस्ट्रीज नहीं थे, तो टिस्को एक अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि थी भारत के लिए। Tata iron and steel company, और इसका संबंध चूंकि उस समय अनडिवाइडेड बिहार से भी है, ठीक है, तो यहाँ दोराबजी टाटा द्वारा Tata iron and steel company की स्थापना किस वर्ष की गई थी, ये प्रश्न पूछा गया है। दोराबजी टाटा के द्वारा Tata iron and steel company की स्थापना कब की गई थी, बताइए आंसर क्या होगा? 1907 में की गई थी। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है, जिसका भी आंसर है सी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है बीएआरसी के संस्थापक कौन है? बीएआरसी के संस्थापक कौन है, बताइए। बीएआरसी के संस्थापक कौन है? अगर इसका फुल फॉर्म मैं बता दूं तो आंसर तो कर दीजिएगा, बहुत आसान है। ठीक है, option C Homi Jehangir Bhabha, Bhabha atomic research centre, Bhabha atomic research centre, Bhabha atomic research centre उन्नीस सौ चौवन में स्थापित हुआ था, जो महाराष्ट्र के ट्रॉम्बे, ट्रॉम्बे जो मुंबई के नजदीक है, महाराष्ट्र, ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में इसका लोकेटेड है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। तो ऑप्शन सी होमी जहांगीर भाभा इसके संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन, बिहार में किसान सभा, किसान सभा आंदोलन के नेता कौन थे? बिहार में किसान सभा आंदोलन के नेता कौन थे? बिहार देखिए, एक तो भारत कृषि प्रधान देश और बिहार उसमें भी कृषि के अलावा और कुछ रहा ही नहीं कभी से बिहार में, मतलब अभी भी वही हालत है। तो कृषि किसानों से संबंधित आंदोलन बिहार में होते रहे हैं, और चाहे वो सत्याग्रह चंपारण की सत्याग्रह वो किसानों से संबंधित था, आपको पता ही है। 1917 का चंपारण सत्याग्रह, ठीक है, इसको कोई कैसे भूल सकता है, वो भी बिहार का आदमी। 1916 के लखनऊ अधिवेशन से राजकुमार शुक्ल जी के जो है कहने पर महात्मा गांधी जी चंपारण 1917 में आए और उस समय नील की खेती जो होती थी, लोगों मजबूरी में लोगों को खेती करनी पड़ती थी अंग्रेजों के द्वारा दबाव में, और इसके उसी लिए सत्याग्रह हुआ। यहाँ पर देखिए उस समय स्वामी सहजानंद सरस्वती जो थे, स्वामी सहजानंद सरस्वती किसान सभा आंदोलन के नेता थे। ऑप्शन डी इज राइट. अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? राज्यसभा की अधिकतम मैक्सिमम स्ट्रेंथ ऑफ राज्यसभा आपसे पूछा गया है। राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? क्वेश्चन का जवाब दीजिए जल्दी से फटाफट। राज्यसभा की अधिकतम संख्या, राज्यसभा की अधिकतम सीटों की संख्या कितनी हो सकती है? 250, 250। देखिए 245 अभी वर्तमान में है, लेकिन कितनी हो सकती है ये पूछा गया अधिकतम। तो 245 में से 233 जो है निर्वाचित राज्यसभा के सदस्य होते हैं, ठीक है, और इसमें 12 जो होते हैं मनोनीत होते हैं। राष्ट्रपति विज्ञान कला समाज सेवा के क्षेत्र में 12 लोगों को मनोनीत करते हैं भारत के राष्ट्रपति। तो 245 अभी हैं वर्तमान में, अधिकतम पूछा जाए तो 250 हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए महान्यायवादी कौन है? महान्यायवादी होता है अटॉर्नी जनरल। संविधान के आर्टिकल 76 के आधार पर महान्यायवादी की नियुक्ति होती है। यह क्वेश्चन करंट का है और पॉलिटी में तो आपने पढ़ा ही है, अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76 के आधार पर भारत के राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है। महान्यायवादी जो होता है भारत का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है, सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है महान्यायवादी। पंद्रहवें महान्यायवादी आर वेंकट रमनी जो के के वेणुगोपाल के जगह पर आए, के के वेणुगोपाल के जगह पर आए, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? शांति स्वरूप, आप लोग लगातार कंटिन्यू रहिए, पांच मिनट एक्स्ट्रा चलेगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चंस कर लेते हैं। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? क्या होगा answer? Shanti Swarup Bhatnagar council for, चलिए answer science and technology CSIR के द्वारा दिया जाता है। Council for scientific and industrial research science and technology के फील्ड में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है। विश्व की जनसंख्या का लगभग कितना भाग भारत में निवास करता है? आपको पता है ना, भारत की जनसंख्या जो है करीब करीब 140 करोड़ पहुंच चुकी है। तो भारत की जनसंख्या है 140 करोड़ है, जो विश्व की जनसंख्या का साढ़े सत्रह प्रतिशत है। कितना है? साढ़े सत्रह प्रतिशत है। तो साढ़े सत्रह प्रतिशत मतलब क्या, सौ परसेंट की वैल्यू निकाल देंगे तो पूरे विश्व की जनसंख्या निकल जाएगी, ठीक है। साढ़े सत्रह परसेंट का वैल्यू जो है लगभग 140 करोड़ है, तो यहां पर सत्रह छक वन सिक्स, तो एक बटा छह जो भाग है विश्व का, एक बटा छह, वन सिक्स जो आबादी है वो कहाँ पे निवास करता है? भारत में निवास करता है। समझ में आ गया ना क्वेश्चन? अगला क्वेश्चन क्या है? लोकसभा के पहले अध्यक्ष का क्या नाम है? लोकसभा के फर्स्ट स्पीकर का नाम बताइए। लोकसभा के फर्स्ट स्पीकर का नाम जीवी मावलंकर है। क्या है? जीवी मावलंकर। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन कहां स्थापित किया गया था? भारत का पहला परमाणु ऊर्जा station, first atomic power station कहां पर सेटअप हुआ था? जल्दी से आंसर कर दीजिए, क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 34 का आंसर, क्वेश्चन नंबर 34 का आंसर। आज हमने एक घंटे में 35 क्वेश्चन वो भी एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस किया, जिसमें करीब करीब 8 क्वेश्चन जो करंट अफेयर्स के थे। तो ये सारा पीडीएफ बिहार अड्डा 24/7 पे अपलोड कर दिया जाएगा। और ये जो है तारापुर महाराष्ट्र, तारापुर महाराष्ट्र सही जवाब है। यहां पर देखिए 10% जो रिजर्वेशन दिया गया ईडब्ल्यूएस को, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस, जो जनरल कैटेगरी के अंतर्गत जो गरीब परिवार है उसमें ईडब्ल्यूएस का आरक्षण दिया गया है। EWS reservation economically weaker sections, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए ये आरक्षण संविधान के किस संशोधन में प्रावधान किया गया था बताइए? संविधान का कौन सा संशोधन था? संविधान का कौन सा संशोधन के आधार पर ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन दिया गया है? क्या होगा जवाब बताइए? 103वां संशोधन, 101वां संशोधन जीएसटी से संबंधित है, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जो महत्वपूर्ण संशोधन में आता है। और 103वां संशोधन जो है वो किससे संबंधित है? ये संबंधित है ईडब्ल्यूएस से संबंधित है। आपको मैं बता दूं कि बिहार बीएड की, आपको लगता होगा कि आप सब्जेक्ट वाइज भी थोड़ी वीक है, आपको ये मौका मिला हुआ है कि बिहार अड्डा परिवार ने एक पूरी टीम बना करके, आप देख सकते हैं इस टीम में 7 फैकल्टी की पूरी टीम है और 7 फैकल्टीज मिलकर के आपकी कराएंगे तैयारी। 7 फैकल्टी इसमें है, जिसमें Alok sir, Deepti ma'am English के लिए, आलोक सर रीजनिंग के लिए, प्रियंका मैम हिंदी के लिए, और मंजीत राय जो मैं खुद ही हूं आपके जीके के लिए, और जितेंद्र सर, और उसके बाद शशिकांत सर और साइंस के लिए शशिकांत सर करंट के लिए, साइंस के लिए चंदन सर। ये सारे टीम मिल करके आपको Bihar BEd common entrance test में पार्टिसिपेट करना है। और बहुत ही नॉमिनल फी रखा गया है आपके कोर्स के लिए, क्रैश कोर्स के लिए। नॉमिनल फी मतलब कि केवल 704 रुपये आपके कॉस्ट इस बैच का है, 704 रुपीज, सात सौ तीन रुपये अठहत्तर पैसे। ये तब जब फी तो है ज्यादा, लेकिन इसमें चौबीस सौ तिरसठ रुपये डिस्काउंट हो जाता है जब आप इस कूपन कोड को अप्लाई करते हैं। कूपन कोड क्या है? डिस्काउंट कूपन कोड, इसको याद रखिएगा क्योंकि इसकी नीड आपको पड़ेगी बैच एनरोलमेंट में, वाई छह सौ ठीक है, वाई सिक्स फोर फाइव जो है ना, ये आप अप्लाई करते ही फी जो है डिस्काउंट हो जाएगा और केवल सात सौ रुपये में आप क्रैश कोर्स जो 21 तारीख से शुरू हो रहा है, 21 मार्च से शुरू हो रहा है, ऐप पर जाकर के भी पूरा डिटेल आप देख सकते हैं अड्डा 24/7 ऐप पर, और मैं वेबसाइट के माध्यम से बता देता हूं क्रैश कोर्स का फायदा क्या है। फायदा यह है कि आपको सारे सब्जेक्ट के ना जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं वो करा दिया जाएगा, एमसीक्यूज के प्रैक्टिस आप कर लेंगे, ठीक है, डिस्कशन आपको याद रहेगा, रिटेन कर पाएंगे एग्जाम हॉल में। और आपको इससे फायदा ये होगा कि आप बिहार बीएड में अच्छा स्कोर लाएंगे तो क्वालिफाई करके इसी साल किसी ना किसी बीएड के अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। जितना डिले करिएगा अपॉर्चुनिटीज मिस हो जाएगा। मान लीजिए एक साल आपका बीएड का एंट्रेंस क्वालिफाई नहीं हुआ तो एक साल तो पीछे चले गए। आने वाले दिनों में बिहार में टीचर की बहुत वैकेंसी है, तो बिहार बीएड के लिए ये सुनहरा मौका है कि आप लोग तैयारी करके, और ये भी रखा गया है कि आपका ख्याल रखा गया है कि हमारे, क्योंकि मैं खुद बिहार से आता हूँ, ठीक है, बताई मैं चंपारण क्षेत्र है मेरा, तो बिहार में हर क्षेत्र में लगभग पूरी बिहार हम घूमे हुए हैं। हम लोग आर्थिक रूप से तो पिछड़े हुए हैं ही, हर तरीके से पिछड़े हैं, आप दूसरे राज्यों से कंपेयर करिए तो ध्यान रखा गया है, क्योंकि ऑफलाइन में वगैरह में आप जाते हैं बहुत ज़्यादा फीस वगैरह लगता है। एक गाइड के जो प्राइस है उस प्राइस में आपको कंप्लीट क्लास, उसके पीडीएफ्स भी मिलेंगे, सब्जेक्ट वाइज जो भी आप पढ़ेंगे चैप्टर वाइज डेली का पीडीएफ मिलेगा। क्रैश कोर्स का फायदा ये है कि आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। हम लोगों ने अपनी जिद से, पूरी टीचर की टीम मिलकर के हमने पूरी जिद से हमने शुरू किया है कि नहीं, इसका फायदा, क्योंकि रिसोर्सेस नहीं है बिहार बीएड एंट्रेंस के लिए, और वैसे एग्जाम में जा करके फालतू में हर साल इतना तो एक हज़ार पता नहीं फॉर्म फिलअप के ही हज़ार से तो कम आजकल किसी के नहीं लग रहे हैं, एक एक हज़ार रुपये में फॉर्म फिलअप हो रहा है। तो ऐसे में आप तैयारी कर पाएंगे, ठीक है। और आपको मैंने प्रक्रिया बता दिया, बिहार बीएड एंट्रेंस टेस्ट 21 मार्च से शुरू हो रहा है, क्रैश कोर्स होगा, आपको सारे सब्जेक्ट इसमें हम लोग तैयार करवा देंगे और मात्र सात सौ रुपये में। तरीका क्या है, आप जैसे डायरेक्ट वेबसाइट के थ्रू भी आप जा करके आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अड्डा 24/7 सर्च करिए गूगल में, अड्डा 24/7 ओपन हो गया। यहाँ ऑल कोर्सेस में जाइए, ऑल कोर्सेस में स्टेट एग्जाम्स में जाइए, यहाँ बिहार को चुनिए, बिहार, बिहार में आप देखेंगे ये पहला लाइन दूसरा लाइन, यहाँ बिहार बीएड आएगा, ठीक है। बिहार बीएड पे क्लिक कर दीजिए, बिहार बीएड यहाँ दिख गया ये कोर्स, ठीक है। यहाँ फोटो भी लगा हुआ है सबका, फैकल्टीज का। तो बिहार बीएड का यही है कोर्स, ये कोर्स है यहाँ पर 21 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और इकतीस सौ निन्यानवे, तीन हजार एक सौ निन्यानवे यहाँ पर शो करेगा, ठीक है।
यहाँ देखिए, यहाँ पर फीस जो शो कर रहा है इकतीस सौ निन्यानवे, लेकिन आपको करना क्या है, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करके आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ऑफर्स में जाकर के बाय नाउ पे क्लिक करना है। बाय नाउ पे आप जाएंगे तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर कोड चूज करना है। यहाँ पर कूपन कोड इंटर कर देना है वाई सिक्स फोर फाइव। हमने क्या बताया, वाई छः सौ पैंतालीस दिख रहा है ना आपको, वाई छः सौ पैंतालीस कूपन कोड जैसे ही हम अप्लाई करेंगे, अप्लाई करते ही देख लीजिए आपका यहाँ पर क्या हो गया, फी रिड्यूस होकर के कितना हो गया, चौबीस सौ तिरसठ रुपये कम हो गया, सात सौ पैंतीस यहाँ दिखा रहा है। लेकिन जब आप ऐप से लीजिएगा तो ऐप से ये सात सौ चार रुपये का पड़ेगा, ठीक है, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ऐप से। यहाँ कंटिन्यू कर दीजिएगा और यहाँ पर full name, phone number, email डाल दीजिएगा, आपका एनरोलमेंट हो जाएगा बैच में। तो समझ में आ गया, एक ही चीज बस यहाँ पर तरीका आपको मैंने बता दिया। चलिए, आई होप कि ये सेशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अपने जो भी विचार हैं कमेंट बॉक्स में जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जो भी आपके पास ग्रुप्स हैं, जो फ्रेंड्स रिलेटिव्स आपकी तैयारी करते हैं, शायद इसका उनको फायदा मिल जाए। हम तो यही चाहेंगे ना कि जो हम करा रहे हैं, मेहनत तो हम कर ही रहे हैं, तो इसका फायदा और भी हमारे स्टूडेंट्स को मिल जाए। तो आप लोग भी अगर चाहते हैं कि इस शुभ कार्य में अपना भी योगदान करना, तो आप भी इसे शेयर वगैरह करके लोगों तक पहुंचा दीजिए। चलिए इसी के साथ thank you so much, bye bye, take care and good night all of you.